नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद ठाकुर और आप देख रहे हैं smart product cafe YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 32 इंच साइज के टीवी के बारे में। दोस्तों, एक समय था जब जिसको भी टीवी लेना होता था वो शोरूम पे जाकर एलजी, सैमसंग और सोनी में से किसी भी एक टीवी को सेलेक्ट कर लेता था। लेकिन आज के समय में market में बहुत सारे ब्रांड अपनी नई नई टेक्नोलॉजी लेकर आ गए हैं, जिनकी वजह से अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेस्ट टीवी सेलेक्ट करना एक मुश्किल काम हो गया है। आपकी इसी मुश्किल को आसान करने के लिए आज इस वीडियो में मैं आपको top 5 32 inch smart LED TV 2022 in India के price, display quality, sound quality, hardware, software और कनेक्टिविटी ऑप्शंस के बारे में डिटेल में बताऊंगा, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए एक best 32 inch TV सेलेक्ट कर सकें। लेकिन यदि चैनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, 32 इंच साइज के टीवी की बात करें तो ज़्यादातर लोगों को कन्फ्यूजन ये होता है कि उनको एलजी और सैमसंग जैसे ब्रांड के Smart TV लेने चाहिए या फिर अदर ब्रांड के Android TV लेना चाहिए। दोस्तों, Smart TV और Android TV के डिफरेंसेस की बात करें तो Smart TV वो होते हैं जिनको आप इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हैं और इनका खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जैसे एलजी का वेब ओएस और सैमसंग का टाइजन। इन टीवी में आपकी सभी ओ टी टी ऐप्स जैसे नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, हॉटस्टार और यूट्यूब काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। तो दोस्तों, यदि आप टीवी पर सेटअप बॉक्स का कंटेंट ज़्यादा देखते हैं तो आपके लिए Smart TV एक बेस्ट ऑप्शन बन जाते हैं, क्योंकि ये कम रैम में आपको अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। वहीं Android TV की बात करें तो Android TV में आपको Android का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। इसमें आपको प्ले स्टोर का सपोर्ट मिलता है, जिसकी वजह से इन टीवी में आपकी सभी ओ टी टी ऐप्स के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप भी काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। तो दोस्तों, यदि आप सेटअप बॉक्स के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप का भी इंजॉय करना चाहते हैं तो आपके लिए Android TV एक बेस्ट ऑप्शन है। तो ये मेन डिफरेंस होता है Android TV और Smart TV में। अब बात करते हैं अपने main topic top 5 32 inch smart LED TV के बारे में। तो इस लिस्ट में पाँचवें नंबर पे आता है Acer 32 inch HD ready Android LED TV. Model number आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों, एसर के इस टीवी में आपको फ्रेमलेस डिजाइन देखने को मिल जाता है, जो इस टीवी के लुक को एनहेंस करता है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी में आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 178 डिग्री विंग एंगल के साथ HD ready A plus V A panel मिल जाता है, जो सपोर्ट करता है HDR ten, micro dimming और नॉइस रिडक्शन टेक्नोलॉजी को, जिसकी वजह से ये टीवी आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी की पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड कराता है। साउंड की बात करें तो इस टीवी में आपको 24 वाट के स्पीकर मिल जाते हैं, जो डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करते हैं और आपको अच्छी क्वालिटी की साउंड प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों, इस टीवी में आपको 64 बिट का क्वाड कोर प्रोसेसर मिल जाता है विद 1.5 GB RAM और 8 GB internal storage के साथ।
जिसकी वजह से इस टीवी की प्रोसेसिंग में कोई इशू नहीं आता। software की बात करें तो दोस्तों ये एक गूगल सर्टिफाइड Android TV है, जिसके अंदर आपको Android का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है। इस टीवी में आपकी सभी ओ टी टी ऐप्स जैसे नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, हॉटस्टार और यूट्यूब के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप भी काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। इस टीवी के स्मार्ट फीचर्स और कनेक्टिविटी ऑप्शंस को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, जिनकी हेल्प से इस टीवी को यूज़ करना और भी आसान हो जाता है। इस टीवी में आपको वॉइस कंट्रोल स्मार्ट रिमोट मिल जाता है, जिसमें आपको कन्वीनियंस के लिए नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो और यूट्यूब की हॉट की मिल जाती हैं। दोस्तों इस टीवी का प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड के आसपास और इसमें आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि इन सभी टीवी के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो एग्जैक्ट प्राइस के लिए आप लिंक पर जाकर जरूर चेक कीजिएगा। हो सकता है कोई सेल या ऑफर चल रहा हो और ये टीवी आपको कम प्राइस में मिल जाए। इन सभी टीवी के लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो दोस्तों अच्छी पिक्चर क्वालिटी और साउंड क्वालिटी के साथ फोर्टीन थाउजेंड के बजट में एसर का ये 32 inch tv एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। इस लिस्ट में चौथे नंबर पे आता है Redmi 32 inch HD ready Android LED TV. Model number आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों रेडमी के इस टीवी में आपको काफ़ी सुंदर डिजाइन देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी में आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 178 डिग्री व्यूइंग एंगल के साथ H D ready A plus V A panel मिल जाता है, जो सपोर्ट करता है विविड पिक्चर इंजन को, जिसकी वजह से ये टीवी काफ़ी अच्छे कलर प्रोड्यूस करता है और आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड कराता है। साउंड की बात करें तो इस टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर मिल जाते हैं, जो डॉल्बी ऑडियो और D T S virtual X को सपोर्ट करते हैं और आपको अच्छी क्वालिटी की साउंड प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों इस टीवी में आपको quad core processor, one G B RAM और एट जी बी की internal storage मिल जाती है। software की बात करें तो ये भी एक Android TV है, जिसके अंदर आपको लेटेस्ट Android 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस टीवी की सबसे बड़ी खास बात है इसका पैच वॉल यूज़र इंटरफेस, जो काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है और ये आपके एक ही जगह पर ज़्यादातर देखे जाने वाले कंटेंट को दिखा देता है। दोस्तों इस टीवी को यूज़ करने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। इस टीवी में आपकी सभी ओ टी टी ऐप्स के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप भी काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। रेडमी के इस टीवी के सभी स्मार्ट फीचर्स और कनेक्टिविटी ऑप्शंस को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, जिनमें से स्मार्ट रिकमेंडेशन और यूज़र सेंटर काफ़ी अच्छे स्मार्ट फीचर हैं। दोस्तों रेडमी के इस टीवी का प्राइस है फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास और इसमें आपको वन ईयर ऑन प्रोडक्ट और one year additional warranty on panel की मिल जाती है। तो दोस्तों रेडमी की तरफ से 32 इंच साइज में एक अच्छा टीवी है, आप इसको चेक कर सकते हैं। Best 32 inch TV in India 2022 की लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता है Hisense 32 inch HD ready Android LED TV. Model number आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं।
दोस्तों हाईसेंस के इस टीवी में आपको नियर बेजललेस डिजाइन देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से ये टीवी काफ़ी प्रीमियम लगता है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी में आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 178 डिग्री व्यूइंग एंगल के साथ HD ready ultra vivid high contrast IPS panel मिल जाता है, जो सपोर्ट करता है नेचुरल कलर इन्हेंसर को और नॉइस रिडक्शन को, जिसकी वजह से ये टीवी नेचुरल कलर प्रोड्यूस करता है और आपको शार्पर और क्लीनर पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड कराता है। साउंड की बात करें तो इस टीवी में आपको 24 वाट के स्पीकर मिल जाते हैं, जो सपोर्ट करते हैं DTS virtual X को और आपको अच्छी क्वालिटी की सराउंडेड साउंड प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों इस टीवी में आपको quad core processor, one G B RAM और एट जी बी की internal storage मिल जाती है, जिसकी वजह से इस टीवी में परफॉर्मेंस की कोई कमी नहीं आती। software की बात करें तो ये भी एक गूगल सर्टिफाइड Android TV है, जिसमें आपको Android 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है, यानी इसको यूज़ करना भी काफ़ी आसान है। इस टीवी में आपकी सभी OTT apps के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप भी काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। दोस्तों हाईसेंस के इस टीवी में आपको Chromecast built in, Google Assistant, one touch access, screen sharing और डुअल बैंड वाईफाई जैसे स्मार्ट फीचर्स मिल जाते हैं। इस टीवी के connectivity ऑप्शंस आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, जिनको आप डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस टीवी का Price है 14,000 के आसपास और इसमें आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। तो दोस्तों आईपीएस पैनल के साथ 14,000 के बजट में हाईसेंस का ये 32 inch tv एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे आता है one plus thirty two inch H D ready Android LED TV. Model number आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों और टीवी की तरह वन प्लस के इस टीवी में भी काफ़ी कम बेजल का यूज़ किया गया है, जो आज के समय में एक ट्रेंड सा बन गया है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी में आपको काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिल जाती है, जिसमें आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ H D ready V A panel मिल जाता है, जो सपोर्ट करता है H D R ten, H L G और गामा इंजन को। गामा इंजन की हेल्प से ये टीवी अपनी पिक्चर क्वालिटी को काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज करता है, जिससे आपको बेटर कलर मिलते हैं विद मोर क्लैरिटी और जो आपके व्यूइंग एक्सपीरियंस को इन्हेंस करता है। साउंड की बात करें तो इस टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर मिल जाते हैं, जो डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करते हैं और आपको crystal clear surrounded sound provide कराते हैं। दोस्तों इस टीवी में आपको क्वाड कोर प्रोसेसर मिल जाता है विद वन जी बी रैम और एट जी बी internal storage. दोस्तों ये भी एक Android TV है, जिसमें आपको Android 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है। इस टीवी की खास बात है इसका ऑक्सीजन प्ले 2.0 यूज़र इंटरफेस, जो काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है और इसको यूज़ करने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। ये आपके ज़्यादातर देखे जाने वाले कंटेंट को एक ही स्क्रीन पर दिखा देता है और आपकी वॉच लिस्ट के हिसाब से आपको अच्छे अच्छे प्रोग्राम रिकमेंड करता है। दोस्तों इस टीवी में आपकी सभी OTT apps के साथ साथ प्ले स्टोर की बाकी ऐप भी काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। इस टीवी के स्मार्ट फीचर्स और कनेक्टिविटी ऑप्शंस को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, जिनमें से वन प्लस कनेक्ट और ऑक्सीजन प्ले काफ़ी अच्छे स्मार्ट फीचर हैं।
दोस्तों, इस टीवी का प्राइस है 16,500 के आसपास और इसमें आपको वन ईयर ऑन प्रोडक्ट और one year additional warranty on panel की मिल जाती है। तो दोस्तों, वन प्लस की तरफ से 32 इंच साइज में एक अच्छा टीवी है, आप इसको चेक कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी टीवी को लेकर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में लिखकर मेरे से पूछ सकते हैं। दोस्तों, आप बात करते हैं नंबर वन की, लेकिन वहां जाने से पहले यदि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। इस लिस्ट में नंबर वन पे आता है Samsung Wondertainment series 32 inch smart LED TV. Model number आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सैमसंग के टीवी की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। डिस्प्ले की बात करें तो इस टीवी में आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ H D ready V A panel मिल जाता है, जिसमें आपको HDR, पर कलर और Contrast enhancer का सपोर्ट मिल जाता है, जो आपको ultra clean picture quality provide कराते हैं। दोस्तों, सैमसंग के वी ए Panel market में मिल रहे बाकी वी ए Panel से काफ़ी अच्छे होते हैं और आपको अच्छी क्वालिटी की पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड कराते हैं। साउंड की बात करें तो इस टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर मिल जाते हैं, जो डॉल्बी डिजिटल प्लस को सपोर्ट करते हैं और आपको अच्छी साउंड प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों, इस टीवी की प्रोसेसर, रैम और internal storage की ऑफिशियल information अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी इस टीवी का बूट टाइम काफ़ी कम है। ये टीवी काफ़ी जल्दी स्टार्ट और स्टॉप हो जाता है और आपको अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड कराता है। दोस्तों, सैमसंग का ये टीवी एक Smart TV है, जिसमें आपको सैमसंग का टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है, जो इस टीवी को काफ़ी अच्छे से चलाता है। सैमसंग के इस टीवी में आपकी सभी ओ टी टी ऐप्स जैसे नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, हॉटस्टार, जी फाइव और यूट्यूब काफ़ी अच्छे से चल जाती हैं। इस टीवी के स्मार्ट फीचर्स और कनेक्टिविटी ऑप्शंस को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, जिनमें से स्क्रीन मिररिंग और कंटेंट गाइड काफ़ी अच्छे स्मार्ट फीचर हैं। लेकिन दोस्तों, इसमें आपको ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी नहीं मिलती। सैमसंग के इस टीवी का प्राइस है 16,500 के आसपास और इसमें आपको वन ईयर ऑन प्रोडक्ट और one year additional warranty on panel की मिल जाती है। तो दोस्तों, यदि आप 32 इंच साइज में सैमसंग जैसे ब्रांड का एक टीवी लेना चाहते हैं तो ये टीवी एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी detail top 5 32 inch smart LED TV in India 2022 की। इस लिस्ट में पांचों ही टीवी काफ़ी अच्छे हैं, जिनको आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। वहीं मैं अपने रिकमेंडेशन की बात करूं तो आप सैमसंग या फिर वन प्लस और हाईसेंस में से किसी एक टीवी को सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में कौन सा टीवी आपको बेस्ट लगा हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।